मेरी गारंटी है कि अगर इन दो टिप्स को आप अपनी बैटिंग में ले आते हैं तो आपकी बैटिंग 90 नहीं 100% जो है ना बेहतर हो सकती है। वो दो चीज़ें कौन सी हैं मैंने आपको वीडियो में बता दिया है। इस तरह बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप लोगों की भी ख्वाहिश है कि आप लोग भी tape ball में बड़ी बड़ी shorts लगाएं और आप लोग भी tape ball में सिक्स लगाएं। इस वीडियो में मैं आपको सिर्फ दो चीज़ें बता के जाऊंगा। अगर उन चीज़ों को आप अपनी बैटिंग में फॉलो कर लेंगे तो इससे इंशाल्लाह आपकी बैटिंग में बहुत ज़्यादा इंप्रूवमेंट आएगी और आप लोग हर बॉल को छक्का लगाने के काबिल हो जाएंगे। तो बगैर टाइम वेस्ट किए वीडियो को शुरू करते हैं। पहले नंबर पर जो चीज़ आती है वो आती है शॉट सिलेक्शन। हम लोग में से ज़्यादातर बैट्समैन होते हैं वो क्या गलती करते हैं, ये अब आप लोग बैटिंग कर रहे हैं जनाब, पीछे बॉल आ रहा है, आपको पीछे बॉल आ रहा है तो आप लोग कैसे खेल रहे हैं, ऐसे खेल रहे हैं, ठीक है। जो शॉट यहाँ पर लगना है, ये आप बैटिंग कर रहे हैं, एक शॉट इस तरफ जाएगा, यानी कि बॉल आया है, आप शॉट इधर करेंगे तो सिक्स होगा, इधर करेंगे तो आउट होगा। आप लोग क्या करते हैं, आप लोग उस शॉट को भी इधर खींचने की कोशिश करते हैं, जिसकी वजह से होता क्या है कि आप लोग अपनी बैटिंग में सही तरीके से परफॉर्म बिल्कुल भी नहीं कर पाते। इसलिए आपको ये बात का ख्याल रखना लाजमी होगा कि आप लोगों ने सेलेक्ट करना है कि आप लोगों ने कौन सी शॉट को, कौन सी बॉल को कहाँ पर शॉट करना है। अब मैं आपको बता दूं कि यार आपने कौन सी बॉल को कहाँ पर शॉट करना है, वो सिंपल है यार। आपको जो बॉल आगे मिलेगा आपने उसको स्ट्रेट की तरफ खेलने की ज़्यादा कोशिश करनी है, यानी कि बॉल आपको आगे मिल रही है तो उसको आपने कोशिश करना है, उसको आपने सामने खेलना है, ठीक है। अगर आपको ऑफ की तरफ यानी वाइड की तरफ बॉल मिलता है तो आपने उसको कोशिश करना है कि आप सामने की तरफ लॉन्ग ऑफ की तरफ खेलें, ठीक है। अगर आपको बॉल थोड़ा सा बाहर मिलता है, यानी कि बॉल कटर होने का आपको खदशा है या पता है कि बॉल कटर होगा, तो आप उसको ऑफ की तरफ खेलें तो ज़्यादा बेहतर है। इसमें क्या होगा कि जब आप उसको लेग की तरफ लेके जाने की कोशिश करेंगे इस तरह से, ये आप देख लें, इस तरह से कोशिश करेंगे, होगा क्या, बाई चांस हो सकता है सिक्स भी लग जाए, लेकिन उसमें ज़्यादा चांसेस हैं कि आप लोगों का एज निकले और आप लोग आउट हो जाएं। और जो बॉल आपको पीछे मिलेगी, यानी कि आप लोग बैटिंग कर रहे हैं, आपको पीछे बॉल आया है, बाउंसर बॉल आया है, तो उसको आपने कोशिश करनी है उसको लेग की तरफ लेके जाएं। अगर बॉल आपको थोड़ा सा बाहर है यानी कि वाइड की तरफ है, तो आपने उसको कोशिश करनी है, ये आप देख लें बैटिंग कर रहे हैं तो आप उसको कोशिश करें उसको ऑफ की तरफ खेलें। आप अगर इसकी बेस्ट एग्जाम्पल लेना चाहें तो खुर्रम चकवाल हैं, वो इस तरह से tape ball में खेलते हैं। मेन चीज़ मैं आपको बता दूं कि मेन चीज़ tape ball में होती है शॉट सिलेक्शन। अगर आपकी शॉट सिलेक्शन ठीक है तो आप लोग हर बॉल को छक्का लगा सकेंगे। अगर आप लोग छक्का लगाना चाहते हैं हर बॉल पे तो यार आप लोग सिर्फ एक काम कर लो, जो सबसे मेन है अपनी शॉट की जो सिलेक्शन है उसको बेहतर कर लो। आपको पता होना चाहिए कौन सी बॉल को कहाँ पर खेलना है, तो इससे आप लोग बड़े बड़े छक्के और हर बॉल को छक्का लगाने की एबिलिटी रखेंगे।
इसके बाद दूसरे नंबर पर मेन चीज़ की हम बात करेंगे, आपने फोकस ऑन बॉल रहना है, यानी कि आपने बॉल के ऊपर फोकस करना है। ये देख लीजिए आप बैटिंग कर रहे हैं, ये नहीं है कि आप लोग बॉलर की तरफ देख रहे हैं और बॉल आपके यहाँ पे आके लग रही है, आपको पता ही नहीं चल रहा है, आपका बैट नहीं आ रहा है। आपने बॉल को फोकस करना है, किस तरह से करना है यही तो सिखाना है यार। ये देखें कि जब अब बॉलर रनअप से दौड़ के आ रहा है, आप लोगों ने तब उसकी तरफ देखना गौर नहीं कर देना। तब से कुछ लोग होते हैं उसके हाथ की तरफ देख रहे होते हैं, यानी कि बॉलर दौड़ के आ रहा है, आप क्या करते हैं वो रनअप पे आ रहा है, आप उसके हाथ की तरफ तब से ही देखना स्टार्ट कर देते हैं और जब वो बॉल करने वाला होता है आपको पता ही नहीं चलता है बॉल कौन सा करना है और बॉल आपके करीब से होकर गुजर जाता है। तो आप लोगों ने करना क्या है कि आप जब बॉलर रनअप से आए आपने बॉलर को फेस करना है, बॉलर के जो है ना आपने लेग्स की तरफ फोकस ज़्यादा करना है। तो जब बॉलर बॉल को रिलीज़ करने वाला हो तब आपने उसके हाथ की तरफ देखना है। जब आप उसके हाथ के ऊपर फोकस करेंगे, इसका आपको फ़ायदा मैं बता देता हूँ। इससे ये होगा कि अगर वो बॉल आपको कटर करता है आपको समझ आ जाएगी, वो स्लो बॉल या स्लो डिलीवरी करता है वो भी आपको समझ आ जाएगी, या जो भी डिलीवरी करेगा आपको समझ आ जाएगी। जब नेट में इस चीज़ की प्रैक्टिस करेंगे, टेप बॉल का भी नेट होता है, आप लोग हैरान हो गए, यानी कि यार अगर आपने अच्छे लेवल पर क्रिकेट खेलनी है तो आप लोगों को चाहिए कि टेप बॉल को भी नेट में जाके उसकी भी प्रैक्टिस करें। लाजमी नहीं कि हार्ड बॉल की ही प्रैक्टिस की जाए, आप लोग टेप बॉल की भी अच्छे तरीके से प्रैक्टिस कर सकते हैं। मेरी गारंटी है कि अगर इन दो टिप्स को आप अपनी बैटिंग में ले आते हैं तो आपकी बैटिंग 99 100% जो है ना बेहतर हो सकती है। वो दो चीज़ें कौन सी हैं मैंने आपको वीडियो में बता दिया है। इस तरह की यार मज़ीद इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए ये चैनल स्पेशल आपके लिए बनाया गया है। इंशाअल्लाह मिलेंगे हम अगली वीडियो में। अगली वीडियो तक के लिए दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।